जार्खन में एक तरफ सीम हिमंत सुरेन पर संकत के बादर चाय हैं। दूसरी तरफ उनकी पत्नी कल्पना सुरेन को अगला सीम बनाने के अठकले लगाई जा रही है। कमाल की बात है कि ये दावारवाज्य की सत्ता धारी जे एमेम की किसी नेता ने नहीं किया है। बलकि जार्खन से बीजेपी सांसत निशिकार दुवे ने किया है। विपक्षे सांसत के इस दावे को बलतम मिला जब मंगलबार को जे एमेम और कॉंग्रेस विधायकों के साथ कल्पना सुरेन भी दिखाए दी। इसी के साथ क्यास अगने लगे कि क्यार जैसे 27 साल पहले लालो परसाद यादव ने चारा गुटाले में फसने के बाद अपनी पत्मी राबडी देवी को सीम बनाया था। उसी तरह लैंड स्कैन के मनी लॉंटरिंग में फसे हिवन सुरेन भी अपनी पत्मी को सीम बनाकर वाजनेतिक दबदबा बलकरार रखेंगे। कल्पना सुरेन की बात करें तो वो ओडिशा की मयूर भंश के एक बिजनसमेन फैमिली में आती हैं और उनकी मा एक ग्रहनी है। कल्पना सुरेन का जन्म 1976 में राची में हुआ था। उन्होंने एक प्राइवेट स्कूल में पढ़ाई की है। और राची के एक सर्थारी कॉलेज से राजेशन किया है। साथ फरवरी 2006 को हेमत सुरेन से उनकी शादी हुई। कल्पना और हेमिल के दो बच्ची हैं। बर्थ प्रोफाइल की बात करें तो कल्पना एक प्राइवेट स्कू पर वो कम दिखाई दोती है। आपको यहां बता दे कि ऐसा पहली बार नहीं है जब कल्पना का नाम खबरों में आ रहा होगा। इसे पहले कल्पना सुरेन का नाम उस वक्त चर्चा में आया था जब जारखन के पूर हुसीयम और बीजेपी नीता। रगुबर दास ने उन ध्योकिक काम शुरू करने के लिए आधिवासियों के लिए बनाये गए प्लॉट पूल से 11 एकर समीन आवंटिव दिए दावा तो यहां तक किया गया कि राजी के बरहे इंडस्ट्रियल पार्क में सोहराई प्राइवेट लिमिटिट को मीट प्रोसेसिंग यूनिट के लि तो उनके आवास सहीर तमाम ठिकानों पर सोंबार को एडी के दीम में दपिश्टी इस दोरान हेमंत सोरेन के गाया बहने की चर्चा हुई यहां तक की बीजेपी हमलावर हो गई और डावा किया गया कि हेमंत सोरेन भगोडा हो गई है जारकन के राज़िपाल सीपी राधा और उन्हें मीडिया के सवालों पर कहा कि मैं था, मैं हूँ और मैं रहूँगा वह 31 शनवरी को एडी के अधिकारियों से मुलागात करने की बाद कही अलकि हेमंत सोरेन कुछ भी कहे लेकिन जानकारों का दावा है कि उनके बचने के संभावना कम दिखाएडी रही है ऐसे म पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूले, धन्यवाद